है ये चोड़े हैं जो कहिंब थोग आपके सावन की इससे पहले अगर आपने विए इसलाइटा करना पड़ेगा और वो का材 करेंगे इससे पहले वीडियो में कड़ें तो आपको मडूल इंस्टाल करना है और एक C EOS पाइल लेडरी के फोलडर में रखनी है ये दो करने के बाद हम इसमें एक नया content टाइप करेंगे ठिक है तो आपको structure के अंदर content टाइप के आइड content टाइप इन्दर अपकर क्लिक करना ठीक है उसके बाद को आपको इमेज है हम लोग एक इमेच इसलाइट वसो का एक कंटन टाइप बना लेगे डिस्क्रप्शन आप देना चाहिए दे सकते हैं यहां पर हम लोग टाइटल दे देते हैं इमेज टाइटल या इमेज नेम अब टेकर उसके बाद हमें नाइज को पब्लिश कराना अगर आप पब्लिश कराना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन अब ठीक है हम लोग पॉब्लिश ले सकते हैं इतनी क्लाव ने ठीक है तो आ डिस्प्ले आधर का सवाश्य देना जरूरी नहीं है आप अगर देना चाहिए तो अपने शाप से दिसकते हैं लोग कॉमन्ट क्लोस कर देंगे इसके बाद से कर देंगे से करनें के बाद हमें इसमे हें यहां लेगे तो हमें यहां पर बॉड़ी की ज़रुवत नहीं है तो हम यह पर बॉडी डिरीट करते हैं तो आप बोड़ी यूस करना चाहे तो यूज कर सकते हैं अब यहां पर चाहिए एक अगर आप यहाँ पर नई फिल्ड बनाते हैं तो डेटाबेस में आपके नई फिल्ड बन जाएगी जो कि आपका इस पेस और मेमोरी मतलब आपका डेटाबेस का साइज भी बढ़ेगा तो यहाँ पर एक जेस्टिंग फिल्ड यूज करना बहुत ही मतलब करना ही चाहिए हमे है बार बार अगर हम image की field create करते लिएente यां को साइज हमारDEN बढदता रहेगा तो हमें अगर आपके सेर्टींग मिस्टंक फिल्ड यूच्ट करेंगे तो हम उ इस फिल्ड को यूज करना है तो यहाँ पर 죄송 करना कि सेर्ट करना है प्रक्राप के पास इमेज की फिल्ट नहीं थी तो आपको यहाँ पर एक नई फिल्ट एड़ करने हैं ठीक है और हम यहाँ पर सेटिंग सेटिंग देख लेंगे ठीक है अगर आप यहाँ पर कि स्लाइड सो दे देते हैं तो आपके फाइल्स के अंदर एक नया फॉल्डर बनेगा ठीक है पब्लिक की जो आपकी डिरेक्टरी होगी इसमें एक नया फॉल्डर स्लाइड सो का एक नया फॉल्डर बनेगा ठीक है उस फॉल्डर के अंदर जब भी आप कंटेंट अपलोड करेंगे तो फॉल्डर के अंदर ही आप रखें वोग दीरे अपने प्रोजक्त में अड़ करते हैं तो उसके लिए में एड़ कंटन इमेज इसलाइट सो ठीक है यहां पर हम लोगे स्लाइट वन उसके बाद इमेज इसलेट करेंगे ठीक है इमेज वन ठीक है सेव कर देंगे इस्लाइट नमवरा अड़ कि इसी तरीकी से हम अपनी इश्ट हरे अभी जमारी बाकि में लिए земler कि तो हम लोग ने पाचोव specialist अपनी एट कर लिए ठीक है तो जब हम एड कर लेंगे तो हमारी content महां पर हमको शो करेगा ठीक है अधिक है हमने पांचों अमर्च एड कर लिए एक हमने ज्यादा कर लिए तो इसको हमने डिलीट कर देते हैं तो हमारी पांचो जो हमने एड की थी यहां पर आ गई यह देखे पांच एक पांच हमने एड कर लिए अब हमारा नेक्स्ट वर्क है हमें अब विव बनाना है तो उसके हम चलते हैं यह यहां पर हम लोग नाम दे देंगे अपना अ again आ hornal clicked हमारे इंच्ब आइक नामने इक एच्जार कर लें डहर है अबिकल्व कर लेंगे जोस्ते हां पर магम पेज नहीं बनाएंगे ब्लाइद कर लेंगे थीख तो इसके बाद कंटीनु एडिट तो हमारा अगला है हमें इमेज एड़ करनी है तो हम लोग इमेज एड़ कर लेते हैं इमेज स्लाइड सो जो हमने हैं बनाई थी वो एड़ कर ली अपलाई यह देखिए यह इमेज का साइस कुछ बड़ा है तो हम लोग इसको अपना स्टाइल भी देंगे ठीक है स्लाइड सो हमारा चल रहा है तो अभी हमें यह टाइटल नहीं चाहिए ठीक है तो हम लोग टाइटल यहां से रिमूट कर देते हैं ठीक है अब हमारे पास आगया इमेज अब अगर हमें यह पर स्टाइल लगाते हैं तो यहां पर हमारे पास कोई ऐसा स्टाइल नहीं है जो इसकी हाइट जाता हूँ तो विर्द कम हो ठीक है अगर इस लोग यह अप्लाई करेंगे तो यह छोटा हो जाएगा इस टाइप से ठीक है ठीक है तो इसको हम लोग इस नहीं रखते हैं यह थोड़ा सा बढ़ा करते है ठीक है यह सब्सक्राइब कर लेता है अब दोस्तों हम लोग ने सेव किया ना व्यू व्यू कितरे हम लोग बनाए तो हमें कहां जाना पड़ेगा ब्लॉग लॉक्स के अंदर हम लोग चलेंगे तो हमारा श्रटा नीचे यहां पर हम लोग ऑप्शन मिल गया होगा यह हमारा आगया इमेज स्लाइट तो अब इसको हम लोग 100 कर लेते हैं अपनी वेबसाइट में चाहां में जो करना है तो हम ने जो पेज बनाया था एक ग्जामपल वाला उसमें चलते हैं इसको हम लोग रख देते हैं अपने कंटेंट में और हम लोग यूरल ले रहते हैं अपने पेज का और लिस्टेड उनले दे इस पेज ओके और सेफ कर देते हैं आप लोग इस पेज को रिफ्रेश करते हैं तो यह देखिए हमारा इमें स्लाइट सो आ गया है ठीक है यह देखिए अब अगर आपको यहां पर ऐसी बटन देनी है इस टाइप की 123 वाली तो आपको कुछ नहीं करना है आपको अपने वियू में वापस जाना है ठीक है जो कि आप यहां से भी जा सकते हैं और आपको यहां पर सेटिंग्स में जाना है इसके बाद आपको नीचे यहां पर आके बॉटम का पेजर हम लोग यूज़ करते हैं इस बार है और पेजर से पहले हम लोग दूस्तों हम लोग एक एक फिल्ड लेनी पड़ेगी तो चिक है उसको ले लेते हैं ग्लोबल विव रिजल्ट काउंट इसमें में कोई कुछ नहीं करना है बस इसको अमलोग को एड़ करना है यहां पर इसको के विल्ड करेंगे लेबल की हमें नीड नहीं है तो इसको हम चेक कर देंगे और सेफ कर देंगे ठीक हैं झाल झाल